हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर मासूम और आज हम लोग क्लास 11th के बायोलॉजी को स्टार्ट कर रहे हैं। आज हम लोग क्लास 11th के बायोलॉजी को स्टार्ट कर रहे हैं। हम लोग आज बेसिक बेसिक बातों के ऊपर चर्चा करेंगे, बेसिक जानकारी लेंगे बायोलॉजी के बारे में कि बायोलॉजी जीव विज्ञान होता क्या है और इसके कितने ब्रांच हैं, कितने शाखाएं हैं और क्या क्या चीज़ के बारे में हमको स्टडी करना है। सब चीज़ बेसिक में आप आज को सब चीज़ मैं आपको आज बेसिक वाला क्लियर कर दूंगा। ध्यान से देखिएगा, सिर्फ आप देखते रहिए बाबू। यहाँ पे लेक्चर 1 लिखा गया, लेक्चर 1 में लिखा गया आपको बायोलॉजी। बायोलॉजी को हम लोग हिंदी में जीव विज्ञान बोलते हैं। तो जीव विज्ञान बाबू है क्या, आइए इसके बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। तो देखिए प्यारे बाबू, लिखा हुआ है जीव विज्ञान दो ग्रीक शब्दों बायोज और लोगोज से मिलकर बना है, जहां बायोस का मतलब जीवन होता है और जीवन किसमें पाया जाता है तो सजीवों में पाया जाता है, और लोगोज शब्द का मतलब क्या होता है, अध्ययन होता है, अध्ययन। ध्यान से समझिए यहाँ पे मैं क्या बताना चाहता हूँ। जो आपको बायोलॉजी शब्द है, बायोलॉजी, बायोलॉजी, यह दो ग्रीक शब्द से मिलकर बना हुआ है। कौन कौन, तो बायोस, बायोस और प्लस लोगोज से मिलकर बना हुआ है। देखिए ध्यान से समझिए, बायोलॉजी दो ग्रीक शब्दों से मिलकर बना हुआ है। कौन कौन, तो बायोस और लोगोज। बायोज मतलब क्या होता है बाबू, बायोज मतलब होता है जीवन, बायोज मतलब होता है जीवन, और जीवन किसमें पाया जाता है तो सजीव में। निर्जीव में तो जीवन नहीं पाया जाता है, सजीव में जीवन पाया जाता है। और लोगोज मतलब होता है अध्ययन करना। क्या होता है मेरे भाई, तो स्टडी करना, अध्ययन करना। तो हम लोग सिंपल सा डिफिनीशन दे सकते हैं बायोलॉजी का, जीव विज्ञान का, कि सजीवों का अध्ययन करना ही जीव विज्ञान कहलाता है। जीवन किसमें होता है तो सजीवों में, और अध्ययन करना है, जीवन का अध्ययन करना है मतलब सजीवों का अध्ययन करना है, तो सजीवों का अध्ययन करना ही आपको जीव विज्ञान कहलाता है। समझ गए होंगे। वही लिखा हुआ है यहाँ पे कि जीव विज्ञान दो ग्रीक शब्द, जीव विज्ञान दो ग्रीक शब्द बायोज एवं लोगोज से मिलकर बना है, जहां बायोज का मतलब जीवन है और लोगोज का मतलब क्या है तो अध्ययन करना है। और यहाँ पे आपको प्यारा सा डेफिनेशन नीचे में लिखा हुआ है कि सजीवों का अध्ययन करना ही जीव विज्ञान कहलाता है, बायोलॉजी कहलाता है। तो आशा करता हूँ कि आपको बायोलॉजी क्लियर हो गया होगा कि बायोलॉजी किसे कहते हैं, मतलब जीव विज्ञान किसे कहते हैं। आइए आगे में चलते हैं हम लोग। आगे में आपके लिए देखिए एक प्रश्न सा, यहाँ पे एक प्यारा सा प्रश्न लिखा गया है आपके स्क्रीन पे, जीव विज्ञान शब्द किसने दिया, जीव विज्ञान शब्द किसने दिया। मान लीजिए जीव विज्ञान हम लोग पढ़ रहे हैं तो मालूम होना चाहिए ना कि जीव विज्ञान तो शब्द हुआ है, वर्ड हुआ है, किसने दिया है, किसके द्वारा दिया गया है। तो देखिए यहाँ पे लिखा गया है, लिखा गया है यहाँ पे जीव विज्ञान। ध्यान दीजिएगा बाबू, कहाँ भाग रहा है भाई, इधर आ, इधर आ, ए, ए, आजा आजा।
लिखा हुआ है यहाँ पे, ध्यान दीजिएगा। जीव विज्ञान शब्द का सबसे पहले लेमार्क तथा ट्रिविरेनस ने दिया। देखिए जीव विज्ञान शब्द सबसे पहले किसने दिया? तो लेमार्क बाबा और ट्रिविरेनस ने। लेमार्क, लेमार्क याद रखिएगा, लेमार्क, लेमार्क बाबा, लेमार्क बोलिए। और कौन थे बाबू? तो ट्रिविरेनस थे, ट्रिविरेनस, ट्रिविरेनस। तो ये भी आपको क्लियर हो गया होगा कि जीव विज्ञान बायोलॉजी शब्द किसके द्वारा दिया गया है। जीव विज्ञान बायोलॉजी शब्द किसके द्वारा दिया गया है? तो यहाँ पे लिखा हुआ है लेमार्क और ट्रिविरेनस के द्वारा, लेमार्क और ट्रिविरेनस ने दिया। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 2 की ओर बढ़ते हैं। देखिए एकदम बेसिक बेसिक आपको जानकारी दे रहा हूं मैं यहाँ पे, एकदम बेसिक से उठा के चल रहा हूं, एकदम बेसिक बेसिक जानकारी। ये सब आपको नहीं मिलेगा किसी बुक में। देखिए यहाँ पे जीव विज्ञान के जनक कौन है, इसके फादर कौन है भाई, father of biology हिंदी में बात करें तो जनक कौन है जीव विज्ञान के? तो अरस्तु जी हैं, अरस्तु, अरस्तु साहब, अरस्तु। और इसी को हम लोग अरस्तु को ही इंग्लिश में क्या बोलते हैं? तो एरिस्टोटल बोलते हैं, एरिस्टोटल बोला जाता है। अरस्तु को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? तो एरिस्टोटल बोलते हैं। तो जीव विज्ञान के जनक कौन है बाबू? तो अरस्तु, एरिस्टोटल हैं। आइए यहाँ पे एक बहुत प्यारा सा पॉइंट लिखाया हूं जो आपको कहीं पे नहीं मिलेगा। ये सब पॉइंट आपको कहीं पे मिलने नहीं जा रहा है, सिर्फ मासूम सर के पास ही मिलेगा ये सब पॉइंट। जो पॉइंट लिखवाया हूँ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आप लोग के लिए ढूंढ कर, ये सब मासूम सर के ही नोट्स में मिलेगा, मासूम सर का ही क्लास में मिलेगा और कहीं नहीं मिलेगा। लिखिए क्या लिखाया गया यहाँ पे, ध्यान से देखिएगा बाबू। क्या यहाँ पे एक पॉइंट एक लिखवाया हूँ, Guinness book of world record. Guinness book of world record में बताया गया है कि जीव विज्ञान विज्ञान का वह शाखा है जो सबसे बड़ी है, विज्ञान का वह शाखा है जो सबसे बड़ी है। जीव विज्ञान विज्ञान का वह शाखा है जो सबसे क्या है बाबू? तो बड़ी है। Guinness book of world record में बताया गया है कि जीव विज्ञान, यहाँ पे विज्ञान लड़का छोड़ दिया है, जीव विज्ञान के बाद यहाँ पे विज्ञान नहीं होगा बाबू, यहाँ पे विज्ञान लिख लेना अपने से। जीव विज्ञान विज्ञान का सबसे बड़ा शाखा है। देखिए जो आपको विज्ञान है, साइंस है, इसमें मैथ्स भी आता है, फिजिक्स भी आता है, केमिस्ट्री भी आता है और बायो भी आता है। तो जो सबसे ज्यादा सबसे डीपली पढ़ना है तो कौन सा है? तो बायोलॉजी ही है। देखने में तो आसान लगता है लेकिन बहुत काफी पढ़ना है इसमें, बहुत काफी पढ़ना है। मैथमेटिक्स की तुलना में, फिजिक्स की तुलना में, केमिस्ट्री की तुलना में बायोलॉजी हमको ज्यादा पढ़ना है। देखिए मैं अपने मन से बना के नहीं बोल रहा हूँ, ये Guinness book of world record की बात कर रहा हूँ। देखिए Guinness book of world record में बताया गया है कि जीव विज्ञान विज्ञान का वह शाखा है जो सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा है बाबू, सबसे बड़ा शाखा विज्ञान का कोई है तो क्या है? तो जीव विज्ञान है, बायोलॉजी है। तो इतना इजी में ना लीजिएगा, नहीं तो आप बिजी हो जाइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है branches of biology, biology की शाखाएं, जीव विज्ञान की शाखाएं कितनी शाखाएं होती है, आइए हम लोग इस पे बारी बारी से चर्चा करते हैं। चलिए let's go. यहाँ पे आ जाइए बाबू मेरे सुगा धनु बाबू। देखिए यहाँ पे जीव विज्ञान को दो शाखाओं में बांटा गया है। There are two types of biology, there are two branches of biology. पहला कौन सा है? तो जूलॉजी जंतु विज्ञान, बोटनी मतलब होता है वनस्पति विज्ञान। तो हम लोग आंसर दे सकते हैं, हमारा आंसर क्या होगा? कोई भी पर्सन, कोई भी बंदा आपसे पूछता है बाबू बायोलॉजी को कितने भागों में बांटा गया है, तो बोलिएगा बायोलॉजी को दो भागों में बांटा गया है। एक होता है जूलॉजी जिसको हम लोग हिंदी में जंतु विज्ञान बोलते हैं, और दूसरा नंबर होता है बोटनी जिसको वनस्पति विज्ञान बोला जाता है। तो आइए बारी बारी से जानते हैं कि जूलॉजी क्या है और बोटनी क्या है। हिंदी में बात करें तो जंतु विज्ञान क्या है और आपको वनस्पति विज्ञान क्या है, और इसके फादर, इसके जनक कौन कौन है। तो आइए हम लोग let's go and start. देखिए नंबर 1 में जूलॉजी, हिंदी में बोलते हैं जंतु विज्ञान। नाम सुनने से ही मालूम चल रहा है जंतु के बारे में अध्ययन होगा इसमें, नाम सुनने से ही मालूम चल रहा है ज से जूलॉजी या ज से जंतु विज्ञान। तो लिखा गया है जंतु विज्ञान ग्रीक शब्द, जंतु विज्ञान ग्रीक शब्द जूओन, ZOON, जूओन पढ़ेंगे इसको, ZOON, जून नहीं पढ़ेंगे, जूओन पढ़ेंगे, जूओन क्या पढ़ेंगे? जूओन क्या पढ़ेंगे बाबू? तो जूओन पढ़ेंगे, याद रखिएगा जूओन पढ़ेंगे। तो वही लिखा हुआ है जंतु विज्ञान ग्रीक शब्द जूओन से बना हुआ है, जिसका अर्थ क्या होता है? जिसका अर्थ होता है जंतु। जूओन मतलब क्या होता है? जंतु होता है। ZOON जूओन पढ़ेंगे, इसका मतलब क्या होता है? तो जंतु होता है बाबू मेरे भाई, जंतु होता है। वही लिखा गया है कि जंतु विज्ञान ग्रीक शब्द जूओन से मिलकर बना है, जिसका अर्थ होता है जंतु। तो वैसा विज्ञान जिसमें जीवों के बारे में अध्ययन किया जाता है जंतु विज्ञान कहलाता है। वैसा विज्ञान जिसमें जीवों के बारे में अध्ययन किया जाता है वह क्या कहलाता है? तो जंतु विज्ञान कहलाता है। आइए अब जानते हैं इसके फादर कौन है। इसके फादर यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है डैश मार के, जंतु विज्ञान के जनक अरस्तु, एरिस्टोटल को कहा जाता है, एरिस्टोटल को कहा जाता है। जंतु विज्ञान के जनक कौन है बाबू? तो एरिस्टोटल है। और साथ ही साथ देखिए, और बाबू साथ ही साथ देखिए जंतु विज्ञान के भी जनक कौन है? एरिस्टोटल है। और जीव विज्ञान के भी जनक कौन है? तो एरिस्टोटल है। मतलब एरिस्टोटल साहब के दो गो बेटा हो गए, कौन कौन? तो एक जंतु विज्ञान, एक जीव विज्ञान। एक जंतु विज्ञान हो गए, एक जंतु विज्ञान हो गए बाबू, और एक हो गए जीव विज्ञान। दोनों किसके बेटे हैं? तो एरिस्टोटल के हैं। एरिस्टोटल साहब फादर हो गए, जंतु विज्ञान के भी जनक हैं और जीव विज्ञान के भी जनक हैं। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब 2 नंबर में पढ़ना है बोटनी। बोटनी इसी को हिंदी में वनस्पति विज्ञान कहा जाता है। नाम सुनने से मालूम चल रहा है वनस्पति। वनस्पति किसको बोलते हैं? तो पेड़ पौधे हरियाली ये सब होता है तो क्या बोलते हैं? वनस्पति बोलते हैं। तो वनस्पति विज्ञान ग्रीक शब्द बोटेन, बोटेन से मिलकर बना हुआ है, BOTEN, बोटेन, बोटेन मतलब होता है पौधा या शाक होता है। साग सब्जी का नाम सुने हैं, पौधा होता है जो देखते हैं ना, सब क्या है तो बोटेन सबसे मिलकर बना हुआ है। बोटेन का मतलब ये होता है शाक या पौधा। तो वनस्पति विज्ञान वही लिखा गया है, प्यारा सा डेफिनेशन देखिए। वनस्पति विज्ञान ग्रीक शब्द बोटेन, बोटेन से मिलकर बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है शाक या पौधा होता है। तो इसका डेफिनेशन क्या हो जाएगा बाबू कि वनस्पति विज्ञान वह विज्ञान है जिसमें पेड़ पौधे पादपों के बारे में अध्ययन किया जाता है। तो आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दिया गया जानकारी आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा और आपको पूरा तरह से समझ में आ रहा होगा। वनस्पति विज्ञान किसको बोलेंगे? वह विज्ञान है, वनस्पति विज्ञान वह विज्ञान है जिसमें पेड़ पौधा पादपों के बारे में अध्ययन किया जाता है। अब आइए इसके फादर को जानते हैं कि वनस्पति विज्ञान के फादर कौन है। हम लोग तो जाने जीव विज्ञान के फादर कौन है, तो एरिस्टोटल साहब है, एरिस्टोटल साहब है, अरस्तु हैं। तो आइए बात करते हैं अब वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है। तो लिखा गया है देखिए, वनस्पति विज्ञान के जनक थियोफ्रेक्टस को कहा जाता है। देखिए यहाँ पे ऊपर में साफ शब्द में लिखा गया है थियोफ्रेक्टस। कौन है बाबू? देखिए थोड़ा से थियो, थियो आप बोले फ्रे आधा क अट अस, थियोफ्रेक्टस कौन है? तो थियोफ्रेक्टस है। वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? तो थियोफ्रेक्टस है। देखिए ऊपर में लिखा गया है सही सही, थियोफ्रेक्टस, थियोफ्रेक्टस साहब है। वनस्पति विज्ञान के बोटनी के जनक कौन है? Father of botany Theophrastus साहब है। आइए यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण तीन को पॉइंट लिखवाया हूँ 10 मार्क के, जो आपको किसी भी बुक में नहीं मिलेगा, सिर्फ मासूम सर के पास मिलेगा, मासूम सर के नोट्स में मिलेगा और मासूम सर के पास ही मिलेगा और कहीं नहीं मिलेगा आपको। जहां मन वहां जाके स्टडी कर लीजिए, ये सब पॉइंट आपको कहीं नहीं मिलने जा रहा है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया है पॉइंट नंबर 1 में, लगभग 2000 करोड़ वर्ष पूर्व हमारे ब्रह्मांड का निर्माण हुआ। हमारे जो ब्रह्मांड दिखता है, हमारे वातावरण दिख रहा है, इसका निर्माण कब हुआ? तो लगभग 2000 करोड़ वर्ष पूर्व हुआ, 2000 करोड़ वर्ष पूर्व। पॉइंट नंबर 2 में लिखा गया है लगभग 450 करोड़ वर्ष पूर्व हमारे पृथ्वी का निर्माण हुआ। पृथ्वी का निर्माण कब हुआ है मेरे दोस्त मेरे भाई? तो लगभग 450 करोड़ वर्ष पूर्व हमारे पृथ्वी का निर्माण हुआ। फिर पॉइंट नंबर 3 में लिखवाया हूँ, लगभग 200 करोड़ वर्ष पूर्व इस पृथ्वी पर जीवन का उत्पत्ति हुआ। जीवन का उत्पत्ति कब हुआ? लगभग 200 करोड़ वर्ष पूर्व इस पृथ्वी पर जीवन का उत्पत्ति हुआ। तो देखिए तीन को पॉइंट साथ फिर रिपीट कर देता हूँ। पॉइंट नंबर 1 में लिखा गया है लगभग 200 करोड़ वर्ष पूर्व हमारे ब्रह्मांड का निर्माण हुआ। पॉइंट नंबर 2 में लगभग 450 करोड़ वर्ष पूर्व हमारे पृथ्वी का निर्माण हुआ। पॉइंट नंबर 3 में लगभग 200 करोड़ वर्ष पूर्व इस पृथ्वी पर जीवन का निर्माण हुआ, उत्पत्ति हुआ। तो देखिए आज आपका बेसिक क्लास था, मैं 11th के बायोलॉजी को स्टार्ट कर दिया हूं। जो 11th का बायोलॉजी है, जीव विज्ञान है, इसको स्टार्ट कर दिया गया है। आज आपका बेसिक क्लास था, आज मैं आपको बेसिक जानकारी दिया कि बायोलॉजी क्या होता है, जीव विज्ञान क्या होते हैं, इसके फादर कौन है और इसके कितने बेटे हैं। तो दो बेटे इसको निकले, एक है जूलॉजी और एक है बोटनी। जूलॉजी के फादर कौन है, बोटनी के फादर कौन है, हमारे ब्रह्मांड का कितने वर्ष पूर्व निर्माण हुआ, हमारे पृथ्वी के कितने वर्ष पूर्व निर्माण हुआ, इस धरती पे जीवन का निर्माण कब हुआ, यही सब मैं आपको बेसिक बेसिक जानकारी दिया। तो आशा करता हूं कि यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ही लाभदायक होगा, आपको इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिलेगा। बहुत ही बेसिक बेसिक मैं बात बताया हूं। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर अगर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को पूरे आंधी की तरह फैला दीजिए ताकि हर बच्चे के पास पहुँच सके। लॉकडाउन में तो आपके पढ़ाई नहीं हो पा रही है और यहाँ पर मैं पढ़ाई को स्टार्ट कर दिया हूँ। मैथमेटिक्स भी पढ़ा रहा हूँ एकदम शुरुआत से और बायोलॉजी भी पढ़ा रहा हूँ एकदम शुरुआत से। तो वीडियो को पूरे शेयर कीजिए और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए आप। चलिए, आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो बहुत अच्छा लगा हो। चलिए बाबू, मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे और जो आपका चैप्टर नंबर 1 है उसको हम लोग स्टार्ट कर देंगे। चलिए, thanks for watching Babu and thanks for being with me.